नमस्कार दोस्तों आज हम एक विशय लेकर आया है टीसू कल्चर इसके बारे में आप सबने सुना होगा विल्कुल ठीक आज हम टीसू कल्चर खेती के बारे में आपको यहाँ पर बताएंगे कि यह खुती होती क्या है इसके फाइदे क्या है और यह प्रक्रिया होती कैसे है तो इसी को लेकर इस खबर में आगे बढ़ते हैं चलिए आपको बता देते हैं कि इसकी प्रक्रिया क्या होती है दोस्तों इसकी जो प्रक्रिया होती है उसमें पौधे की उतक उतक को कहा जाता है टीशू यानि इसमें पौधे के उतकों का एक छोटा साथ तुकड़ा उसके बढ़ते हुए उपरे हिस्से से ले लिया जाता है और इस टीशू के तुकड़े को एक जैली में रखा जाता है जिसमें पोशक्तत्थ और प्लांट हार्मोन मौजूद होते है आपको जानकारी देते हैं कि ये हार्मोन पौधे की उतकों में कोशिकाओं जिने सेल्स कहते हैं को तेजी से तोड़ने का काम करता है और इनसे कई कोशिकाओं का निर्माड भी होता है इन सभी कोशिकाओं को एक साथ एक ही जगह पर इखटा किया जाता है जिसे कैलस कहते ह कैलस को भी एक अलग जगह पर जैली में इस्थानित किया जाता है कैलस का काम होता है पौधों की जड़ों को विक्सित करने का जब कैलस में जब जड़े विक्सित हो जाती है तो उसे एक और जैली में इस्थानित कर दिया जाता है जहां पर कई हार्मोन पहले से होते हैं आपको बता दें कि इन ही हार्मोन के कारण ही पौधे के तने को विकास मिल पाता है केलस को जड़ और तने के साथ ही एक छोटे पौधे के रूप में अलग कर दिया जाता है और बाद में इस तरह के बाकी पौधों को भी मिट्टी में लगा दिया जाता है तो ये थी पूरी प्रक्रिया के किस तरह से एक टीशू पौधा त्यार किया जाता है अब आपको बता देते हैं कि टीशू कल्चर जो तकनीक है इससे खेती को क्या फायदे मिलते हैं तो दोस्तों आपको बता दें कि एतनी फायदे मंद होती है एक खेती बताते हैं कि पौधे जो होते हैं वो उसमें किसी तरह के कीट और रोग नहीं होते हैं याने कि किसानों को मिलते हैं ऐसे छोटे पौधे इस तकनीक के द्वारा कि जिनमें किसी भी तरह के कीट या रोग से वो बिल्कुल मुक्त होते हैं दूसरी बात यह है कि सभी पौधों में एक ही तरह का विकास होता है इसका मतलब यह होता है कि सभी पौधे एक समान होते हैं यही वज़य है कि उत्पादन में भी अच्छी बढ़ोत्री देखने को मिलती है इस प्रक्रिया के दौरा साथी साथ आपको बता दे कि कम समय में फसल तयार होती है इस प्रक्रिया से लगभग बताते हैं कि 9 से 10 महीने के बीच फसल तयार हो जाती है इसके अलावा साल भर छोटे विक्सित पौधे उपलब्ध होतने की वजह से रुपाई भी साल भर की जा सकती है किसान कम समय में ही इस तकनीक से मिलने वाली नई किसमों का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके अलावा पौधों में किसानों को एक के बाद एक दो अंकुरण मिल सकते हैं और इससे खेती की लागत में भी कमी आ सकती है तो इस तरह किसान कम समय में ही इस तकनीक से मिलने वाली नई किसमों का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों ये थे इसके फायदे अब आपको बता देते हैं कि किनकिन पौधों में इस तकनीक का इस्तमाल किया जा सकता है गर आपको बता दें कि टीशू तकनीक का उपयोग बागवान किसकी बागवानी में कर सकते हैं तो आपको इसकी जानकारी दे दें कि बागवान टीशू कल्चर तकनीक का उपयोग आर्किट और दहेलिया, कॉर्नेशन, गुल, दाउदी जैसे सजावटी पौधों के उत्पा रामयाबी देश में पहली यह बार आई-ई-इच बीटी ने टीशू कल्चर तकनीक किया है, कैसी इसकी परकिए होती है और इसके फायदे क्या हो सकते हैं इसको लेकर फिलहाल इस खबर में इतना ही और खबर के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ इजाज़त दीजिए लगज़